हेलो दोस्तों, Rudra Pihu learning YouTube channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग भारत के राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा के बारे में अध्ययन करने वाले हैं। आइए आज का क्लास शुरू करते हैं। हमारी पहली लाइन है, भारतीय संविधान सभा ने 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को इसे राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा के रूप में अपनाया। दूसरी लाइन है, इसे 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को संविधान सभा के अर्धकाल रात्रि अधिवेशन में राष्ट्र को समर्पित किया गया। तीसरी लाइन है, हमारे राष्ट्रध्वज की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात तीन अनुपात दो है। चौथी लाइन, इस ध्वज के बीच में नीले रंग का 24 तिल्लियों वाला अशोक चक्र है। पांचवी लाइन है, अशोक चक्र सारनाथ स्थित अशोक स्तंभ से लिया गया है। हमारा छठा लाइन है, 29 मई उन्नीस सौ तिरपन को पहली बार तिरंगा को माउंट एवरेस्ट पर तेनसिंह नार्गे एवं सर एडमंड हिलेरी द्वारा फहराया गया। सातवां लाइन है, 9 जनवरी उन्नीस सौ सतासी को कर्नल जे के बजाज ने दक्षिणी ध्रुव पर तिरंगे को पहली बार फहराया। हमारी आठवीं लाइन है, 15 नवंबर 2008 को भारत ने चांद पर भी अपना राष्ट्रीय ध्वज फहराया। सो दोस्तों, हमारा आज का वीडियो कैसा लगा? अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगे तो कृपया हमारे वीडियो को लाइक करिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। धन्यवाद।